स्वागत है आप सभी का आज की एक और नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ स्टील के नलों के बारे में। आज के टाइम में दोस्तों जो स्टील के नल आते हैं उनको लेके काफ़ी लोगों का ये परसेप्शन बन चुका है कि जो स्टील के नल रहते हैं काफ़ी बढ़िया रहते हैं, ना ही उनमें जंग लगने की प्रॉब्लम रहती है और ना ही टूट जाने की। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं ये जो परसेप्शन है इसको बदलने वाला हूँ, क्योंकि मार्केट में जो हर सिल्वर कलर का दिखने वाला नल रहता है वो ज़रूरी नहीं कि स्टील से ही बना हो, बल्कि उसके अंदर भी डिफरेंट टाइप के मटेरियल्स और कोटिंग्स भी होती है। तो आज हम लोग उसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं C P C I, steel, stainless steel और ब्रास के बारे में। हालांकि ये जो चीज़ें हैं वो प्लम्बर्स और हार्डवेयर वालों को पता रहती है, लेकिन जो एक नॉर्मल कंज्यूमर रहता है वो इन सभी को बस एक कॉमन स्टील का नल ही बुलाता है। और इसी वजह से हमारे साथ एक छोटा सा स्कैम भी हो जाता है, क्योंकि हम लोग जब एक स्टील का नल परचेज करके लाते हैं तो हम ये सोचते हैं कि जो ये नल है इस पर रस्ट नहीं आएगा, लेकिन वही छः सात महीने इस्तेमाल करने के बाद आप देखते हैं कि उसके अंदर जंग लग चुका है। तो दोस्तों बस आज की इस वीडियो का बस यही एक पर्पस है। तो दोस्तों अगर ऐसी वीडियो आप सभी को पसंद आती है तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ही कीजिएगा, और वीडियो पसंद आती है तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये वाला वाटर टैप जो आपके सामने देख रहे हैं आप, ये क्रोम प्लेटेड वाटर टैप है। ये जो वाटर टैप है ये प्लास्टिक का है, लेकिन इसके ऊपर जो है ये क्रोम की फिनिश लगी हुई है, जिसकी वजह से ये स्टील की तरह दिखता है। लेकिन जब आप इसको पकड़ेंगे तो आपको इसके वेट से ही पता लग जाएगा कि ये स्टील का टैप नहीं है, बल्कि इसके ऊपर क्रोम की प्लेटिंग है। हालांकि कंपनियां इसे तो क्रोम प्लेटेड ही बुलाती है, लेकिन कई बार हमारे साथ स्कैम भी हो जाता है कि जब हम स्टील का नल मांगते हैं तो जो शॉपकीपर है हमें ये वाला नल थमा देता है। हालांकि अगर आप इसको हाथ में पकड़ के फील करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये एक क्रोम प्लेटेड वाटर टैप है, लेकिन कई बार काफ़ी लोगों को इतनी जानकारी नहीं रहती है तो वह इसे स्टील का नल समझ के ले लेते हैं। तो चलिए फिर अब जान लेते हैं सी आई यानी कि कास्ट आयरन के बारे में। ये जो वाटर टैप आपके सामने आप देख रहे हैं ये कास्ट आयरन से बना है। अब नॉर्मली जो कास्ट आयरन के वाटर टैप्स होते हैं वो मार्केट में ऐसे कलर्स में ही अवेलेबल होते हैं, ताकि उन्हें देख के ही पता चल जाए कि ये कास्ट आयरन है, ताकि इसे जो है स्टील या ब्रास के के ना बेचा जाए।
लेकिन कई बार ऐसे भी कास्ट आयरन के वाटर टैप्स होते हैं जो कि क्रोम फिनिश में आते हैं। तो अक्सर कई बार एक कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाती है स्टील और कास्ट आयरन को लेके। लेकिन ये जो कास्ट आयरन रहता है उस पर भी अल्टीमेटली जंग लगता ही है। जो कास्ट आयरन के वाटर टैप्स होते हैं वो अक्सर काफ़ी वेट में हैवी रहते हैं और जो उन पे क्रोम की प्लेटिंग की जाती है वो इतनी हाईली फिनिश्ड नहीं रहती है, यानी कि जो क्रोम प्लेटिंग होती है वो थोड़ी बहुत अनइवन लग सकती है आपको, जिससे कि आपको देख के पता लग जाएगा कि ये कास्ट आयरन मटेरियल है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं ये स्टील के वाटर टैप के बारे में। अक्सर हम ये सोचते हैं कि जो स्टील के नल वगैरह रहते हैं उन पे जंग नहीं लगता है, लेकिन ये एक गलत फहमी है दोस्तों, क्योंकि जो स्टील रहता है वो एक आयरन का ही अलॉय है, तो उस पर लॉन्ग टर्म में आप देखेंगे कि जंग आ ही जाता है। तो ये भी एक स्टील का ही नल है, हालांकि दिखने में ये काफ़ी प्रीमियम लग रहा है, लेकिन कुछ महीने इस्तेमाल करने के बाद इस पर जंग आ ही जाएगा। तो जो स्टील रहता है वो दो टाइप के आते हैं, एक तो स्टील आता है और एक स्टेनलेस स्टील आता है। हालांकि जो स्टील और स्टेनलेस स्टील होता है उनको बनाने की प्रोसेस सेम रहती है, लेकिन जो स्टेनलेस स्टील रहता है उसमें कुछ स्टेप्स फर्दर और प्रोसेसिंग की जाती है और स्टील के ऊपर एक क्रोमियम की कोटिंग की जाती है, जिसकी वजह से जो है उस पर रस्ट नहीं आता है। तो ये बात बिल्कुल ही सच है कि जो स्टेनलेस स्टील है उस पर आपका रस्ट नहीं आता है, लेकिन स्टील पे तो आप देखेंगे कि कुछ महीनों में रस्ट आ ही जाएगा। अब दोस्तों ये आपके सामने आप देख रहे हैं ब्रास का वाटर टैप, और दोस्तों जो आपका ब्रास मेटल रहता है उस पर जंग लगता नहीं है, और जो ब्रास का कंपोजिशन है उसके अंदर कॉपर मेटल भी शामिल होता है, और हम सभी जानते हैं कॉपर यानी कि तांबा, उसके अंदर जंग नहीं लगता है। तो दोस्तों इसी वजह से जो आपके ब्रास के नल रहते हैं वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी और काफ़ी मजबूत भी रहते हैं। हालांकि जो ब्रास का कलर रहता है ये गोल्डन टाइप होता है। जो वाटर टैप्स होते हैं उनके ऊपर ये क्रोमियम की प्लेटिंग चढ़ाई जाती है, जो मैंने आपको वीडियो में पहले बताया, जिसे क्रोम प्लेटिंग कहा जाता है। उसी वजह से जो ये आपको सिल्वर टाइप की फिनिश है वो मिलती है। लेकिन जब आप इसके अंदर की साइड देखेंगे तो यहाँ पे आप पूरा इसका ब्रास देख सकते हैं। इससे पता चलता है कि ये जो वाटर टैप है ये ब्रास का है, जबकि आप इसके अंदर देखिए तो इसके अंदर आपको ब्रास देखने नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये मैं आशा करता हूँ कि आप सभी को ये डिफरेंस समझ आया होगा, chrome plating, cast iron, steel, stainless steel और ब्रास के बारे में। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.